नेक्स्ट दो दिन हम सभी की लाइफ में बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन होने वाले हैं और इसका रीज़न क्या है आप सबको पता ही है, क्योंकि आप स्मार्ट हैं, यूपीएससी एस्पिरेंट भी है, करंट अफेयर्स से अपडेटेड भी है, तो आप सबको पता होगा कि नेक्स्ट दो दिन में दो बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स जिसका सबको बेसब्री से इंतजार होता है वो रिलीज होने वाला है, which is economic survey and budget. चाहे आप यूपीएससी एस्पिरेंट हो ना हो, आप एक आम आदमी हो, कोई बिजनेसमैन हो, कोई इंडस्ट्रियलिस्ट हो, या तक कि हमारे घर में जो फीमेल्स होती है, हमारी मम्मी होती है, हमारी दादी होती है, नानी, उनको भी कहीं ना कहीं budget का इंतजार होता है कि इस बार जो budget है वो हमारे लिए क्या सरप्राइजेस लेके आने वाला है, क्या ट्विस्ट एंड टर्न लेके आने वाला है। तो ये जो दो डॉक्यूमेंट्स होते हैं ये क्या होते हैं बेसिकली, इसको किस तरीके से हमको यूटिलाइज करना है, क्योंकि भाई हम तो यूपीएससी एस्पिरेंट है, तो किस तरीके से एक यूपीएससी एस्पिरेंट या कोई सा भी एक एग्जाम के लिए अगर आप तैयारी कर रही है तो इसमें से क्या इन्फॉर्मेशन रेलेवेंट है, कितने कितने हद तक हमको इन्फॉर्मेशन उठानी है, उसके बारे में हम बात करेंगे। उसको समझने के लिए सबसे पहले हमें ये देखना होगा कि ये जो दो डॉक्यूमेंट्स होते हैं ये बेसिकली क्या, इनमें क्या इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराई जाती है गवर्नमेंट द्वारा। So welcoming you all to the YouTube channel of upsc wallah। मेरा नाम नानकी बवेजा है एंड आज हम बहुत ही एक शॉर्ट एंड स्वीट तरीके से बात करने वाले हैं कि भाई ये जो economic survey है ये क्या है, इसका रेलेवेंस क्या है और budget जो होता है उसके बारे में भी हम बहुत ही शॉर्ट एंड स्वीट तरीके में बात करेंगे। सो, सबसे पहले स्टूडेंट्स बात करते हैं economic survey की। तो अगर economic survey की बात करें तो economic survey एक ऐसी एनुअल रिपोर्ट कार्ड होती है ऑफ द इकोनॉमी। जैसे आप स्कूल में होते थे, कॉलेज में होते थे, तो जो आपकी रिपोर्ट कार्ड आती थी साल के अंत में, है ना, पेरेंट्स टीचर मीटिंग में दी जाती थी रिपोर्ट कार्ड। तो उस रिपोर्ट कार्ड में क्या होता था कि पूरे साल में, पूरे एक साल में आपने क्लास में जो डिफरेंट डिफरेंट टेस्ट हुए थे, यूनिट टेस्ट होते थे, आपके क्वार्टरली टेस्ट होते थे, आपके ट्राइमेस्टर्स होते थे, अलग-अलग जो भी होते थे, उसमें आपने क्या स्कोर किया, आपने कितना को करिकुलर एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट किया। सो बेसिकली आपकी रिपोर्ट कार्ड में ये सारी चीज़ें मेंशन होती थी और आपकी परफॉर्मेंस लास्ट एक साल में कैसी रही है वो आपको बताया जाता था। Economic survey जो होता है, जिसको जिसको आर्थिक समीक्षा भी कहा जाता है, बेसिकली उसमें क्या होता है, एनालिसिस होता है कि भाई जो लास्ट एक साल है उसमें हमारी कंट्री की जो इकोनॉमी है उसने किस तरीके से परफॉर्म किया है। So that is why it is called as a report card, ठीक है ना। It is a report card of the economy. किसकी रिपोर्ट कार्ड भाई? इकोनॉमी की रिपोर्ट कार्ड है। As it examines the performance of each and every sector, there are very various sectors in the economy. Agriculture, अगर basic classification याद है तो हम बोलते हैं primary, secondary, tertiary, और उसके बाद अब क्या आ गया है, quaternary sector भी आ गया है। बट इनमें भी अगर आप देखो डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स, आपका जो एक्सटर्नल सेक्टर है उसमें भी, उसको भी अगर और डीप डाइव हम करें, एक्सटर्नल सेक्टर में एफ डी आईज कितने आए, एफ पी आईज कितने आए पिछले साल की तुलना में, ये सारी इंफॉर्मेशन कहाँ मिलेगी हमें, इसका वन स्टॉप जो सोल्यूशन है हमें economic survey में मिलता है कि सारी information with respect to various sectors की भाई हमने कितना एक्सपोर्ट किया, कितना एक साल में इंपोर्ट किया, अगर उसको पिछले उससे भी प्रीवियस ईयर्स की तुलना में देखा जाए तो क्या हम हमारा इस साल का एक्सपोर्ट इंपोर्ट बढ़ा है या घटा, ये सारी चीज़ें आपको कहाँ मिलती है economic survey में। The document also provide statistical data for major sectors of the economy. ना ही सिर्फ ऐसे नहीं है कि रिटर्न इन्फॉर्मेशन बट आपको ग्राफ्स भी मिलेंगे। मैं आपको अगर एक बार दिखाऊं, क्योंकि कल economic survey जो है रिलीज होने वाला है, that is thirty first of January, क्योंकि फर्स्ट ऑफ फेब्रवरी को तो हमारा जो budget है वो रिलीज हो जाता है। तो स्टूडेंट्स आपको ये समझना होगा कि जो budget होता है उससे जस्ट एक दिन पहले, budget रिलीज होने के जस्ट एक दिन पहले आता है हमारा economic survey. उसमें मैंने क्या बोला आपको, वेरियस सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी की परफॉर्मेंस के ऊपर बात करी गई होती है और साथ में conclusive evidence in the form of these graphs, in the form of these datas indicate किया होता है। जैसे कि अगर आप देखोगे ये वाला ग्राफ अगर बात करें तो 2000 जो हमारा 22 का economic survey था उसमें से लिया गया है। Gross fiscal deficit, revenue deficit कितना रहा, डेट टू जीडीपी का रेशियो। फिर यहाँ पे अगर हम देखें तो ये इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट का डेटा है कि लास्ट तीन साल में, लास्ट तीन साल में क्या इंपोर्ट के ट्रेंड्स रहे हैं, क्या एक्सपोर्ट्स के ट्रेंड रहे हैं। तो ये सारी इंफॉर्मेशन कहाँ होती है, हमारे जो economic survey में होती है। इनिशियली क्या होता था, आज से कुछ साल पहले तक economic survey and budget एक साथ ही प्रोवाइड किया जाता था, बट 1964 के बाद इट गॉट डीलिंक्ड, ठीक है ना। तो तब से क्या एक प्रोटोकॉल फॉलो हो रहा है कि जब budget आएगा उससे एक दिन पहले इकोनॉमी की जो परफॉर्मेंस रही है उसके ऊपर जो हमारे चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र हैं, जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र हैं वो उसके ऊपर टिप्पणी करते हैं, उसके ऊपर एक वो प्रेस कॉन्फ्रेंस लेते हैं जहाँ पे वो बताएंगे कि economy, how economy has fared in the last one year. Not talking about the budget. तो budget में क्या इंफॉर्मेशन होती है आप ये देखोगे, मैंने आपको क्या बोला कि आपकी प्रीवियस ईयर की बात करता है कि भाई आपने लास्ट एक साल में ऐसे परफॉर्म किया है। Budget में बेसिकली प्लानिंग होती है इनकम्स एंड एक्सपेंडिचर की। गवर्नमेंट प्लान करती है कि भाई मेरे प्रोजेक्ट करती है कि ये मेरे सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू है और मेरे सामने ये खर्चे अलाइंड है, जैसे कि मुझे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए मनी जो है स्पेंड करना है, मुझे हेल्थ सेक्टर में इतना पैसा एलोकेट करना है, मुझे एग्रीकल्चर सेक्टर के उत्थान के लिए ये पर्टिकुलर अमाउंट एलोकेट करना है, डिफेंस इस बार हमको और मजबूत करना है, तो उसके लिए प्रोजेक्शन है कि हम इतना अमाउंट स्पेंड करेंगे।
ये जो, ये जो बही खाता होता है, ये जो खाता होता है कि कहाँ से पैसे आ रहे हैं, कहाँ कहाँ हमको पैसे स्पेंड करने हैं, so that maximum utilization of resources हो। भाई इकोनॉमी क्यों पढ़नी पड़ रही थी, मैंने आपको बताया था इकोनॉमी पढ़ी इसलिए रहे थे क्योंकि हमारे जो रिसोर्सेज है वो लिमिटेड है और इसीलिए बजटिंग करनी पड़ती है, इसलिए गवर्नमेंट भी जो है एक खाता बनाते हैं जिसको budget बोलते हैं। तो अगर हम Budget की बात करें तो अभी तक तो I think most of the students को पता है कि भाई Budget जो होता है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, हमारे संविधान में कहीं भी मेंशन नहीं है। वहाँ पे क्या वर्ड मेंशन्ड है आर्टिकल 112 में? आर्टिकल 112 में मेंशन्ड है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। तो according to article 112 of the Indian constitution, हमारे संविधान के आर्टिकल 112, 112 के according the union budget of the year also referred to as annual financial statement ले करना होता है, is a statement of the estimated receipts. क्या लग रहा है कि किधर sources of revenue, sources of inflow of money and expenditure क्या थे of the government for that particular year. पहले क्या होता था कि रेल Budget, रेल Budget अलग से आता था। जैसे अभी Economic Survey की बात कर रहे थे तो Economic Survey अभी अलग आता है, एक दिन पहले आ जाता है। सिमिलरली 2017-18 से पहले क्या होता था, जो रेल Budget है वो पहले रिलीज किया जाता था और उसके बाद आता था जनरल Budget. लेकिन 2017-18 के बाद उस टाइम जो फाइनेंस मिनिस्टर थे अरुण जेटली, उन्होंने रिकमेंडेशन, उनकी रिकमेंडेशन पे ये सामने आया कि भाई अब जो है Budget अलग अलग प्रेजेंट करने की ज़रूरत नहीं है, एक कंबाइंड Budget जो है by the name of union budget वो प्रेजेंट किया जाएगा और उसी में ही जो रेलवे से रिलेटेड एलोकेशंस है, रेलवे से रिलेटेड प्रोजेक्शंस है, उसके बारे में बात करी जाएगी। सो Budget में आपको समझ आया होगा बेसिकली हम क्या कर रहे हैं कि ये इतना इतना पैसा है और इतना पैसा आने की कलेक्शन की उम्मीद है और ये ये एवेन्यूज़ है, ये ये ऐसी जगहें हैं जहाँ पे गवर्नमेंट इस बार के लिए पैसा अलग करने का सोच रही है और अलग कर भी रही है। अब अगर इन दोनों डॉक्यूमेंट्स को कंपेयर किया जाए और ग्रेटर क्लैरिटी के लिए, तो ये देखते हैं कि सबसे पहले ये प्रिपेयर कौन करता है। आपको ये चीज़ें बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए बिकॉज आप क्या हैं, आप एक UPSC एस्पिरेंट हैं। Even if you are not a UPSC aspirant, आप भारतीय सिटीजन, एक, एक भारतीय नागरिक होने के by the virtue of of being an Indian citizen, भारतीय ना, नागरिक होने के वजूद से भी आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि कौन प्रिपेयर करता है। हमारे अगर कंट्री में कुछ हो रहा है तो ये किसके द्वारा किया जा रहा है। तो अगर हम Economic Survey की बात करें तो it is being prepared by chief economic adviser, chief economic adviser under the department of economic affairs. So ministry of finance है, ये तो आपको पता ही होगा, जिसको लीड कर रही हैं हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी, ठीक है। उसमें एक डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स, और वहाँ पे बैठते हैं, वहाँ पे ऑफिस होता है chief economic adviser to the government. तो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, उनका ओनस, उनकी जिम्मेदारी होती है किसको प्रिपेयर करने की जी, economic survey को प्रिपेयर करने की। Budget की बात करें तो Budget डिवीजन जो होता है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में, एक डिवीजन, एक डिपार्टमेंट है budget division under department of economic affairs. Again ये जो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स यहाँ पे था, उसमें एक Budget डिवीजन होता है, वो प्रिपेयर करता है Budget को, ठीक है। क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन है, क्या ये मैंडेटरी है हर साल economic survey को रिलीज करना? नहीं। Economic survey ये आपको बहुत क्लियर होना चाहिए, कहीं पे भी इररिस्पेक्टिव ऑफ यूपी एग्जाम, आप कोई सा भी एग्जाम दे रहे हो, आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आज जिस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि हर साल प्रेसिडेंट को पार्लियामेंट में ले करना होता है Budget, ठीक है ना, economic survey के लिए भी क्या एक ऑब्लिगेशन है, क्या एक कंपलसरी है? नहीं, ये एक प्रथा चलती आ रही है सालों साल से और उस प्रथा को ही कंटिन्यू किया जा रहा है। आज अगर, आज अगर economic survey नहीं रिलीज किया जाता है तो इस ये कोई दंडनीय अपराध नहीं है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा कहीं पे भी नहीं लिखा गया है कि हर साल जो है economic survey पब्लिश होना ही होना है, ठीक है। अप्रोच ऑफ द डॉक्यूमेंट, अगर हम देखें कि जो ये economic survey है इसकी अप्रोच क्या है, it is a backward looking document. Backward मतलब ये पिछले साल की परफॉर्मेंस, लास्ट एक साल में कैसे परफॉर्म किया है आपकी इकोनॉमी ने, उसको एनालाइज करता है। तभी आप ये देखोगे यहाँ पे क्या लिखा है, ये लास्ट ईयर का budget, सॉरी economic survey है और इसके ऊपर ईयर क्या मेंशन है अगर आप देख रहे हो 2021-22, जबकि ये कौन सा फाइनेंशियल ईयर खत्म हुआ है अभी, ठीक है ना, अभी जो चल रहा था 2022-23, 2022-23 चल रहा था, ठीक है ना। लेकिन economic survey के ऊपर डेट क्या होती है 2021-22, क्योंकि जब ये रिलीज हुआ था इसने क्या बताया कि लास्ट एक साल जो रहा है, लास्ट एक साल जो स्टार्ट हुआ अप्रैल 2021 और जो ख़त्म हुआ मार्च 31 मार्च 2022, उस पूरे दौरान जो हमारी indian economy है उसने कैसा परफॉर्म किया। वेराज अगर आप Budget की बात करें तो Budget फॉरवर्ड लुकिंग डॉक्यूमेंट होता है कि वो आगे अगला एक साल जो हमारा आने वाला है, अगला एक साल कौन सा होगा, अप्रैल 1 2023 से लेके 31 मार्च 2024। कैसे? फर्स्ट अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल 2023 से लेके टू थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 तक क्या हमारे इनफ्लो के सोर्सेज रहेंगे और आउटफ्लो के। So it is a forward looking document, अगले एक साल की बात करता है।
पब्लिश कौन करता है इसको? इट इज़ पब्लिश्ड, हमने देख लिया था डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स में जो हमारे चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र हैं उसको वो कल उसको वो कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में रिलीज़ करेंगे। वहाँ पे तरह तरह के सवाल भी उठाए जाएंगे, जैसे कि budget रिलीज़ होता है पार्लियामेंट के बीच में, बेसिकली उसको ले करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है प्रेसिडेंट की, उसके बाद जो डिस्कशन होता है वो फाइनेंस मिनिस्टर करते हैं। तो कंफ्यूज मत होइएगा, ले करने की responsibility in the parliament of the budget, budget को ले करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है प्रेसिडेंट की। आप जब लक्ष्मीकांत पढ़ेंगे तो आपको और क्लैरिटी आ जाएगी, बट उसके ऊपर जो डिस्कशन होता है वो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर करते हैं, ठीक है। इकोनॉमिक, ये economic survey की बात करें, आर्थिक समीक्षा की बात करें, तो इसको कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में रिलीज़ किया जाएगा, इसके ऊपर डिस्कशन किया जाएगा की पॉइंट्स पे, तो बिल्कुल आप उसको खुद से भी देखिए। एंड मैं आपको बता दूं कि जैसे ही हमारा जो economic survey कल रिलीज़ होगा, upsc wallah के जो चैनल है, यूट्यूब चैनल, उस पर बिल्कुल आप ट्यून रहिएगा, आपको इन्फॉर्म भी कर दिया जाएगा कि कल upsc wallah चैनल पे economic survey में जो भी की पॉइंट्स आपके लिए रेलेवेंट है एग्जाम के नज़रिए से, उसके ऊपर एक वीडियो आपको ज़रूर कल मिलेगा, उसके ऊपर डिस्कशन आपको ज़रूर मिलेगा कि कौन से पॉइंट्स को आपको फोकस करना है, ठीक है। And yes, budget is release on first of February. Themes की बात करें तो हर साल economic survey और budget दोनों की अपनी अपनी थीम्स होती हैं। ऐसा नहीं है कि economic survey की थीम नहीं होती है और budget की होती है, नहीं, दोनों की अपनी अपनी थीम होती है। तो लेट अस सी इस साल जो हमारा economic survey और budget आने वाला है उसकी थीम्स क्या रहती हैं। अब ये बात हो गई हमारी डॉक्यूमेंट की अंडरस्टैंडिंग की कि डॉक्यूमेंट है क्या। अब बात करते हैं कि हमको एग्जाम में इसकी क्या रेलेवेंस है, क्योंकि जब हम इतनी बात कर रहे हैं तो ज़रूर इसकी कुछ रेलेवेंस होगी एग्जाम में, तभी हम ये जो है यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं इन दो डॉक्यूमेंट्स के बारे में। सो अगर एग्जाम की बात करें स्टूडेंट्स, मेंस में मेंस में ना ही सिर्फ इकोनॉमी बट दूसरे सब्जेक्ट्स जैसे कि आपका पॉलिटी हो गया, आपका इंडियन सोसाइटी हो गया, उसकी थीम्स जो होती है economic survey से उठाई होती है। सो मैं आपको एक थोड़ा सा ब्रीफ दे देती हूँ, कल जब डिस्कशन लेके आऊँगी तो और डिटेल में बात करेंगे। पहले क्या होता था, economic survey के दो आ, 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 दो वॉल्यूम्स होते थे, लेकिन 2021 से क्या हुआ, एक ही वॉल्यूम आया और जो वॉल्यूम होता है वो डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर्स में, different different sectors of economy में डिवाइडेड होता है कि एग्रीकल्चर होगा अराउंड चैप्टर सेवन, थर्ड चैप्टर था हमारा जो 2021 का economic survey का, that was related to external sector, और उसके बारे में सो डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर्स होते हैं और उसमें इंफॉर्मेशन, उसमें परफॉर्मेंस के बारे में बात करी गई होती है। तो उसी में से उसी में से इंफॉर्मेशन उठा के मेंस का कोई क्वेश्चन, प्रीलिम्स का कोई क्वेश्चन बनाया जाता है। जैसे कि मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ, जो हमारा 2020 और 21 का 2020 में रिलीज हुआ जो economic survey था, उसमें अगर आप देखोगे यहाँ पे ये इसका कवर पेज था और यहाँ पे वी शेप बनी हुई है, और ये वी शेप उस टाइम क्या था, क्योंकि 2020 में हमारे यहाँ पे क्या आया था, कोविड आया था और बात हो रही थी कि इकोनॉमी अगर रिवाइव कर रही है तो वो जब रिवाइव कर रही है तो वो क्या शेप फॉर्म कर रही है, क्या वो के शेप रिकवरी ले रही है या वी शेप ले रही है या W shape of recovery form कर रही है। तो इसके ऊपर बहुत चर्चा हुई थी और अगर आप चर्चा, अगर आप इससे अपडेटेड होते तो आपको पता होना चाहिए कि सीधे के सीधे question, do you agree that Indian economy has recently agreed a V, has formed, sorry, has experienced a V shape recovery. इसके ऊपर, अ, ढाई सौ वर्ड मतलब पंद्रह मार्क का एक क्वेश्चन सीधा सीधा मेंस में। क्यों? क्योंकि economic survey में इस बार थीम थी शेप ऑफ रिकवरी, बात हो रही थी। अगेन फिर नेक्स्ट ईयर जो हमारा लास्ट, अ, जो economic survey आया था दो हज़ार बाईस वाला, उसमें, अ, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर थे, दे रिफ्रेन, लोगों ने पूछा कि इस बार आप क्या कहना चाहोगे, क्या ये के शेप रिकवरी की तरफ indian economy बढ़ रही है? तो उन्होंने बोला we are not, we do not want to clearly comment कि भाई वी शेप रिकवरी है कि के शेप रिकवरी है। तो, अ, इस तरीके से, इस तरीके से पॉइंट्स एंड क्वेश्चंस उठ के आते हैं हमारे, अ, economic survey से जो हमारा मेंस में है। अगर आप एक और क्वेश्चन देखोगे तो, अ, ये एक क्वेश्चन देखिए, इन्वेस्टमेंट इन इंफ्रास्ट्रक्चर। तो union budget दो हज़ार, दो हज़ार बीस से एक्चुअली गवर्नमेंट बहुत स्टेप्स ले रही है, अ, to boost the infrastructure development in the country. Government, uh, logistics के लिए पॉलिसीज लेके आ रही है, गवर्नमेंट ने national monetisation plan, asset monetisation plan, बहुत अलग-अलग प्लान्स लेके आई। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट कहीं ना कहीं, अ, इंफ्रास्ट्रक्चर में हेवीली स्पेंड कर रही है। और अगर आप union budget 2021-22 की एक थीम देखें तो क्या थीम थी? Physical and financial capital and infrastructure development. And hence you can see a question, because उस साल बहुत मेजर, बहुत बड़ा आउटले गवर्नमेंट ने डिसाइड किया था, एलोकेट किया था for the development of infrastructure. And hence you can see a question कि भाई investment in infrastructure is essential for more rapid and extensive inclusive development of the economy. तो आपको ऐसे टॉपिक से, ऐसी थीम के इर्द गिर्द प्रिपरेशन करनी है, क्योंकि मेंस में कहाँ से क्वेश्चन आएगा, आपको रेलेवेंस पता होना चाहिए कि भाई इंफ्रास्ट्रक्चर का क्या रेलेवेंस होता है। Now why you need to focus specially on infrastructure development, because government ने उन दो सालों में, इनफैक्ट इस साल भी यही कहीं ना कहीं उम्मीद लगाई जा रही है। आपको टैक्स स्लैब्स, मुझे पता है आपका बेसिकली ध्यान कहाँ होगा, इस बार का टैक्स स्लैब कितना रिड्यूस हो रहा है हमारे लिए, कुछ फ़ायदा आ रहा है कि नहीं आ रहा है आम आदमी के लिए। But as a UPSC aspirant आपको ध्यान देना है, क्योंकि अगेन बातें कहीं ना कहीं स्पेकुलेट किया जा रहा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए गवर्नमेंट अगेन कुछ बहुत मेजर प्लान या मेजर, अ, पॉलिसी अनाउंस करेगी। So we have to be updated, and in case अगर आपसे मिस भी हो जाता है then definitely you can visit the channel of upsc wallah, because we will be coming up with the discussion over budget and economic survey. Economic survey का कल ही आपको जो है समरी, अ, मिल जाएगा on the YouTube channel of upsc wallah। तो मैं आपको जस्ट बता रही थी कैसे, किस तरीके से थीम्स उठाई जाती हैं मेंस में। अब एक बार प्रीलिम्स की बात कर लें तो प्रीलिम्स में अगर आप ये देखोगे ट्रेंड्स पे रिलेटेड क्वेश्चन, आपको पता होगा आपके जो एजुकेटर्स होंगे वो आपको बोलते होंगे कि भाई हमको ट्रेंड्स पे फोकस करना है, trends like import export, trends like, uh, F D I, foreign direct investment का क्या ट्रेंड रहा है लास्ट पाँच सालों में। ऑयल uh, सीड के ऊपर एक बार क्वेश्चन आया था कि ऑयल सीड का जो इम्पोर्ट है वो लास्ट कुछ सालों से बढ़ रहा है या घट रहा है, डेफिसिट के लेवल के ऊपर। तो ये जो, ये जो डेटा है अगेन ये आपको कहाँ मिलेंगे, ये सारे के सारे जो डेटा हैं आपको मिलेंगे कहाँ पे, आपके economic survey में, budget में नहीं मिलेंगे। Budget में आपको budget का बेसिकली आपको यूटिलाइजेशन करना है कोई थीम पकड़ने के लिए। मेजर स्कीम्स जो अनाउंस होंगी डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स के लिए वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। बट ये जो डेटा एंड बहुत सारे हैं, ऐसा नहीं है कि आपको हर एक ग्राफ के ऊपर फोकस करना है इन economic survey. इसी के लिए, इसी के लिए we educators are here, we faculties, we, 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 we mentors are here to help you identify कि कौन से कौन से ग्राफ्स है जहाँ पे कोई ट्रेंड फॉर्म हो रहा है और ये आपके एग्जाम के लिए काफ़ी रेलेवेंट हो सकता है, because trends related question 2017, 2018 and I think उसके बाद भी एक बार एफडीआई के ऊपर भी जो है क्वेश्चन आ चुका है। So that is why economic survey जो है हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। So I hope, uh, by, by, by now आपको एक क्लैरिटी आ गई होगी, एक मैंने बेस डेवलप कर दिया है, क्योंकि कल जब मैं economic survey का डिस्कशन करूंगी तो आपको ये क्वेश्चन नहीं पॉपअप होना चाहिए माइंड में कि economic survey जो है, uh, भाई है क्या, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। You should be well equipped with the basics, क्योंकि कल हम बेसिक्स से ऊपर की जो फाउंडेशन है, बेसिक्स से ऊपर की जो बिल्डिंग है उसको, अ, जो है उसकी शुरुआत करने वाले हैं, उसकी ईंट रखने वाले हैं। एंड नॉट जस्ट, uh, मैंने आपको बोला prelims and mains, every, every aspirant जिसका भी इंटरव्यू ड्यू है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, uh, ये economic survey and budget से गो थ्रू करना। So stay tune on the, uh, YouTube channel and we will meet tomorrow for sure with the, uh, brief discussion on the summary of economic survey. Till then, bye bye and, uh, stay blessed.